नमस्कार स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube channel Micky min में। तो स्टूडेंट, इस वीडियो में आप सभी को BLIE 228 से रिलेटेड जितने भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है जो कि Block 1 एंड Block 2 से है, वो सारा मैं इस वीडियो में कवर कराऊंगा। ये वीडियो का पार्ट 1 है एंड पार्ट 2 में आप लोगों का Block 3 एंड Block 4 का भी इम्पोर्टेंट टॉपिक कवर होगा। इस आगे बढ़ने से पहले मैं आप सभी को बता दूं, इसमें इम्पोर्टेंट टॉपिक जितने भी है वो तो मैं कवर कराऊंगा ही, साथ में मैं आप लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बताऊंगा जो कि आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और कुछ जो कि रिपीटेड क्वेश्चन आते रहे हैं वो वाले क्वेश्चन मैं आप लोगों को इंपॉर्टेंट टॉप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताऊंगा, जिससे आपको क्वेश्चन, जिस टॉपिक से आपको क्वेश्चन हमेशा देखने को मिलेगा। तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, whatsApp group को ज्वाइन कर लें pdf के लिए, और हमारा टेलीग्राम चैनल भी है उसको भी ज्वाइन कर लें। इन सब का लिंक आप लोगों को इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। तो Block 1 जो है वो है conventional product and service, Block second है special product and service, Block 4 है, Block थर्ड है document delivery service and Block 4 है वेब प्रोडक्ट एंड सर्विसेज। इस ब्लॉक में आप लोगों को Block 1 एंड 2 का मैं कवर करा रहा हूँ। तो देखिए, सबसे पहला जो टॉपिक है जिससे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेगा, सबसे पहले मैं आप लोगों को टॉपिक डिस्कस कर देता हूँ सब, उसके बाद जब मैं आपको क्वेश्चन बताऊंगा तो आप खुद रिलेट कर पाएंगे कि हाँ, जो टॉपिक यहाँ पे मेंशन है उसी टॉपिक से रिलेटेड नीचे क्वेश्चन जो है वो रिपीटेड आते हैं। मैं नहीं, आप कोई भी ईयर का क्वेश्चन उठा के देख ले, अगर आपको लगता है तो इनके अलावा एक दो क्वेश्चन जाएगा, बट वो तो ऑप्शन में आप लोग एलिमिनेट भी कर सकते हैं। बट इसीलिए मैं आप लोगों को थोड़ा स्मार्ट वर्क तरीके से पढ़ा रहा हूँ, ताकि अभी आपके पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, कल ही एग्ज़ाम है, तो इसीलिए आप लोग जब आपका 2 टू 6 का एग्ज़ाम दे के आएँ तो आप अच्छे से वो प्रिपेयर करके और 2 टू 8 का भी अच्छे से कवर कर लें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। लिटरेचर सर्च में देखिए क्या क्या चीज़ें हैं, जैसे कि लिटरेचर सर्च में क्या है, सर्च टेक्निक क्या होता है, search subject approach, author approach, offline and online approach, author approach, आपका ये हो गया सब्जेक्ट अप्रोच। इन सबको मैंने पूरे डिटेल में बताया है लिटरेचर सर्च के बारे में। लिटरेचर सर्च क्या होता है, कोई भी आप कोई भी लिटरेचर सर्च करना है, कोई भी लिटरेचर चाहिए तो उसका जो सर्च होता है वो किस किस तरीके से होता है, ऑथर से रिलेटेड होता है, सब्जेक्ट से रिलेटेड होता है, टेक्निक क्या इस्तेमाल होता है, offline offline online approach use होता है, ये सारी चीज़ें इसमें आपको देखने को मिलेंगी। उसके अलावा बिब्लियोग्राफिक सर्विसेज से भी क्वेश्चन बनते हैं। Selective dissemination of information very important. Current awareness services, current awareness services में आपको अगर आएगा क्वेश्चन तो आपको क्या क्या लिखना है, जैसे डेफिनेशन एंड स्कोप हो गया, इसके कैरेक्टरिस्टिक हो गए, तो ये सब भी लिख देंगे तो आपके काफ़ी अच्छे नंबर मिल जाएंगे। देखिए 10 नंबर के लिए मैं आपको बता दूं, आपको एटलीस्ट पाँच, पाँच से छः एटलीस्ट और अगर आप लोगों के पाँच नंबर के आ रहे हैं तो आपके दो दो और ढाई पेज बहुत ज़्यादा है, इससे ज़्यादा नहीं जाना है, तो इतना करें। फिर उसके बाद अगर आपकी स्पीड ज़्यादा है तब इतना आप लिखें, अगर आपकी स्पीड अच्छी खासी नहीं है तो आप जो नंबर ऑफ़ पेजेस है उसको घटा भी सकते हैं, क्योंकि स्पीड पे भी डिपेंड करता है कि आपका कहीं ऐसा ना हो कि आप छः छः पेज भरने में बैठ जाएँ और लास्ट में आपका पेपर ही छूट जाए। फिर उसके अलावा abstracting service, digest service, newspaper clipping services, इन तीनों से एक ना एक क्वेश्चन आप लोगों को ज़रूर देखने को मिलेगा। क्या पता दो भी आ जाए और अगर लक अच्छा रहा तो तीन भी आ सकता है। तो इनको तो आप बिल्कुल ही इग्नोर ना करें। और अगर ऐसे क्वेश्चन आते हैं तो आपको कैसे लिखना है, पहले तो डेफिनेशन लेना है, फिर स्कोप आ गया, अब्स्ट्रैक्ट आ गया, टाइप्स ऑफ अब्स्ट्रैक्ट, जैसे अब्स्ट्रैक्ट के मैं एग्जांपल ले रहा हूँ तो अब्स्ट्रैक्टिंग सर्विसेज का अगर एग्जांपल लिया तो वैसे ही जैसे अगर डाइजेस्ट का आया तो डेफिनेशन दे दिया, स्कोप दे दिया, जैसे अब्स्ट्रैक्ट है तो यहाँ पे आपका डाइजेस्ट सर्विसेज क्या हो गए, फिर टाइप ऑफ डाइजेस्ट क्या हो गया, तो ऐसे करके आपको लिखना है। वैसे ही न्यूज़पेपर सर्विस, क्लिपिंग सर्विस क्या होती है, तो ये सारी चीज़ें आप लोग कर लेना। इसके थ्योरी तो मैंने आपको करा ही दिया है। जैसे मान लीजिए अब अगर मैं न्यूज़पेपर सर्विस क्लिपिंग की बात करूँ तो जैसे कोई कोई बहुत सारे न्यूज़, मतलब हर रोज़ आप जो न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारे न्यूज़ होते हैं, बट कुछ न्यूज़ ऐसे होते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, जो कि एक अगर आप लाइब्रेरी स्टूडेंट है या फिर कोई भी रीडर है जो कि स्टूडेंट फील्ड से बिलोंग करता है तो उसके लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो उसको कट के कट करके या तो मैगज़ीन हो या फिर या वो न्यूज़पेपर है वहाँ से कट करके और एक पेजेस ऐसे बना के और वहाँ पे पेस्ट करके उसको उस वो वाली सर्विसेज प्रोवाइड करना जहाँ पे हर एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ को जहाँ से जहाँ से भी सोर्सेस लेके, जैसे न्यूज़पेपर या या फिर आपका मैगज़ीन से ला के यहाँ पे चिपका दिया, जहाँ पे आप जाके एक ही जगह पे अपना जितना भी इम्पोर्टेंट टॉपिक है उसको आप कवर कर सकते हैं, देख सकते हैं कि क्या क्या हाँ किस डेट पे कौन कौन सा न्यूज़ आया था। तो ये सारी चीज़ें इसमें लिखना है। फिर रेफ रेफरल सर्विस, अगर रेफरल सर्विस से भी क्वेश्चन आता है, अगर रेफरल सर्विस से क्वेश्चन आया तो आपका क्या क्या लिखना है, जैसे डेफिनेशन हो गया, स्कोप हो गया, नीड फॉर रेफरल सर्विस, फिर टूल फॉर रेफरल सर्विस। देखिए रेफरेंस और रेफरल में क्या अंतर होता है। रेफरेंस होता है, देखिए रेफरल होता है, मान लीजिए जैसे कि आपकी लाइब्रेरी है या फिर आप लाइब्रेरी में काम करते हैं और आपके पास कोई ऐसा यूज़र आया जिस जो जिसने कोई डॉक्यूमेंट मांगा पर आपके पास है नहीं, तो आप रेफरल देंगे। तो आप रेफरल देंगे कि आप हमारे यहाँ पे तो नहीं है बट हम आपको रेफरल सर्विस प्रोवाइड कर, मतलब रेफरल सर्विसेज के द्वारा आपको बताएंगे कि हाँ ये वाला डॉक्यूमेंट जो है वो कहाँ पे मिलेगा। तो ऐसे करके आप उसको मतलब रेफ़र कर सकते हैं कहीं पे कि जहाँ पे उसको वो उसकी जो इम्पोर्टेंट जो वो चीज़ें आपसे मतलब सीख करने के लिए बोल रहा है वो वहाँ पे उसका फुलफ़िल हो जाए। उसके अलावा need for information analysis and synthesis, very important, इससे भी क्वेश्चन देखने को ज़रूर मिलेगा। ये सारे मैंने आपके थ्योरी करा रखे हैं, इसलिए मैं आपको वन लाइन में आपको समझा समझाता चल रहा हूँ। फिर एग्जाम्पल ऑफ इंफॉर्मेशन Analysis centre. अब example of information analysis centre की बात करें तो इसमें इंटरनेशनल और नेशनल आ जाते हैं, जिसमें इंटरनेशनल जो है, जैसे एग्जांपल के तौर पे बताऊं तो carbon dioxide information analysis centre, और नेशनल की बात करें तो जैसे energy and research institute TERI, energy and research institute हो गया। अब इसके अलावा कैसे क्वेश्चन बनते हैं, इंफॉर्मेशन कंसोलिडेशन, इससे रिपीटेड क्वेश्चन आए हैं, मैं आपको नीचे जब क्वेश्चन कराऊंगा तो आप देख लेना खुद ही। तो इंफॉर्मेशन कंसोलिडेशन होता क्या है, इसका एक छोटा सा मैंने डेफिनेशन यहाँ पे लिखा हुआ है, the responsibility exercise by individual, जो भी रिस्पॉन्सिबिलिटी एक इंडिविजुअल एक्सरसाइज करता है, मतलब जो वो इंजॉय करता है डिपार्टमेंट या डिपार्टमेंट हो या ऑर्गेनाइजेशन हो, for evaluating and comprising relevant document, document का इवेल्युएट करना, उसको कंप्राइज करना, जितने भी रेलेवेंट डॉक्यूमेंट है, in order to provide definite user group, ताकि वो किसी पर्टिकुलर डेफिनेट यूज़र ग्रुप को प्रोवाइड कर सके, with reliable and concise new bodies of knowledge. Reliable हो वो जो भी इंफॉर्मेशन आप प्रोवाइड कर रहे हैं, कंसाइज हो मतलब कम से कम। इंफॉर्मेशन कंसोलिडेशन के अलावा आपको इंफॉर्मेशन कंसोलिडेशन में प्रोसेस इन इंफॉर्मेशन कंसोलिडेशन से क्वेश्चन आ सकता है। Technical digest, trend report, state of the art report, review and related product, very important, star mark लगा, इनमें से भी दो क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा। अब चलते हैं क्वेश्चन पे जो कि आपको देखने को मिलेगा एग्ज़ाम में, जिससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन, इसमें कुछ 15 क्वेश्चन लेके आए हैं हम, और इस क्वेश्चन को आप अच्छे से रिवाइज़ कर लें और इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। क्या पता सेम क्वेश्चन भी आ जाए, बट वो या फिर डिफरेंट भी आ सकता है, मतलब जो टॉपिक रहेगा वो सेम रहेगा, लैंग्वेज जो होगा वो चेंज हो सकता है, तो वो वेरीज कर सकता है। तो आप लोग इसको देख लें और फिर इसी के अकॉर्डिंग आप लोग प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दें। तो I hope आप लोगों ने कर रखा होगा, बस आप उसको थोड़ा रिवाइज़ कर लें। तो सबसे पहला जो क्वेश्चन है, देखिए इसमें क्वेश्चन जो है रिपीटेड है, वो इसलिए है क्योंकि बहुत सारे क्वेश्चन में आपको ईयर वाइज लेके इसमें दिया है कि देखिए हर साल जो क्वेश्चन है वो रिपीटेड आते हैं, इसीलिए कई सारे क्वेश्चन ऐसे होंगे जिसके लैंग्वेज थोड़ा अलग होगा बट क्वेश्चन रिपीटेड होगा। तो जैसे कि पहला क्वेश्चन की बात करें तो explain the step of information analysis and synthesis, ये टॉपिक ऊपर मैंने आपको बताया था इंफॉर्मेशन एनालिसिस एंड सिंथेसिस से, तो देखिए सेम क्वेश्चन आ गया उससे। उसके अलावा डिफाइन द टर्म रिव्यू, अभी ऊपर मैंने बताया था रिव्यू का, देखो रिव्यू एंड रिलेटेड प्रोडक्ट आ गया यहाँ पे। Discuss its function and use, उसका फंक्शन क्या है रिव्यू का और उसका यूज़ क्या होता है। उसके अलावा थर्ड क्वेश्चन है difference between inductive and informative abstract. Abstract से क्वेश्चन आ गया, इंफॉर्मेटिव और आपका ये हो गया Informative and inductive abstract में अंतर क्या बताने, अंतर वाले क्वेश्चन में हमेशा बीच में आपको लाइन डालना है, एक तरफ जैसे इंफॉर्मेटिव लिख देना है, दूसरी तरफ इंडक्टिव लिख देना है, ऐसे करके। फोर्थ क्वेश्चन है आपका, what do you understand by selective dissemination of information service. Very important. देखिए ऊपर मैंने ये वाला बताया था सेलेक्टिव इंफॉर्मेशन ऑफ डिसेमिनेशन वाला क्वेश्चन टॉपिक मैंने आपको बताया था और सेम उसी से क्वेश्चन यहाँ पे देखने को आपको मिल गया। देखिए सेलेक्टिव डिसेमिनेशन ऑफ इंफॉर्मेशन, तो ये वाले जो टॉपिक है ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चन इसमें देखने को मिल रहा है। उसके अलावा इसमें एक और ऐड कर दिया गया है, describe its component with the help of example. इसके कंपोनेंट क्या-क्या होते हैं एग्जाम्पल के तौर पे आप इसको डिस्क्राइब करें। उसके अलावा फिफ्थ क्वेश्चन है explain the concept of information analysis. Information analysis क्या होता है और describe the process involve in the analysis of information. Analysis of information में जो प्रोसेस इन्वॉल्व है उसको भी बताना है। तो ये हो गया पांचवा क्वेश्चन, ये भी मैंने आपको ऊपर हेडिंग में दे रखा है इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है उसमें। फिर distinguish between state of the art report, देखिए सेम अभी यहाँ पे है state of the art report, इससे सेम क्वेश्चन आ गया। एंड ट्रेंड रिपोर्ट, देखिए इसमें दोनों को इसने कवर कर दिया, ट्रेंड रिपोर्ट और state of the art report दोनों को ही कवर कर दिया। और एक और इसमें पॉइंट ऐड कर दिया है, explain the process of preparing trend report. अब ट्रेंड रिपोर्ट को प्रिपेयरिंग प्रिपेयर करने का जो आपका आ, जो स्टेप होता है उसको बताना है, प्रोसेस होता है उसको बताना है। तो ये ऐसे क्वेश्चन आपको दस नंबर में देखने को मिलेगा, जिसमें आपको पाँच पाँच नंबर को पाँच चार चार नंबर और दो नंबर ऐसे करके डिवाइड कर रखा होगा। फिर उसके अलावा सेवन्थ क्वेश्चन में देखते हैं, discuss briefly the process involve in information analysis and consolidated activities. देखिए इंफॉर्मेशन एनालिसिस और यहाँ पे भी information analysis and consolidated activity, same question repeat हुआ। उसके अलावा एट्थ क्वेश्चन में explain the use of offline and online approach in literature search. Offline and online approach of literature search, ये अभी मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं। और देखिए सेम क्वेश्चन आ गया, देखिए यहाँ पे लिटरेचर सर्च में ऑफलाइन एंड ऑनलाइन अप्रोच आ गया सेम क्वेश्चन। तो उसके अलावा आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर यहाँ पे नाइन है, what do you understand by digest service. Digest service अभी ऊपर मैंने डाइजेस्ट सर्विस का भी बताया था, जो कि यहाँ पे है आपका डाइजेस्ट सर्विस से भी क्वेश्चन यहाँ पे देखने को आपको मिल गया। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे रुकिए, हाँ यहाँ पे देखिए डाइजेस्ट सर्विस है। तो ऐसे करके क्वेश्चन जो है इन्हीं टॉपिक से रिलेटेड आ रहा है। बाहर से आपको बहुत ही रेयर क्वेश्चन देखने को मिलेगा, बट सेम अगर आपने टॉपिक प्रिपेयर कर लिया तो सारे क्वेश्चन आपको सॉल्व हो जाएगा। उसके अलावा देखते हैं describe newspaper service, clipping service, same question फिर से आ गया न्यूज़पेपर से रिलेटेड भी मैंने ऊपर आपको डिस्कस कराया था। फिर उसके अलावा इसमें ऐड कर दिया discuss how it's it is organise in library, library में इसको ऑर्गेनाइज कैसे किया जाता है। फिर define the term information consolidation, repeated question है। Discuss the various process of information consolidation with the help of diagram, इसमें डायग्राम भी बनाना है।
तो डायग्राम अगर नहीं भी पूछ रहा है तो अगर बना सकते हैं तो आप लोग ज़रूर बनाएं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है describe the characteristic of current awareness service. ऊपर ये इसका भी मैंने दिया था आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट में। फोर्टीन है discuss the discuss with example some of the online union catalogue as a source of information. Online union catalogue बताना है सोर्स ऑफ इंफॉर्मेशन के लिए। ऑनलाइन देखिए कैटलॉग क्या होता है, यूनियन कैटलॉग होता है, जैसे कि बहुत सारी लाइब्रेरी मिलके एक कैटलॉग प्रिपेयर करती हैं क्योंकि उनका बजट उतना नहीं होता या फिर वो चाहती हैं कि जितना भी रिसोर्सेज है उसका ऑप्टिमल यूज़ हो। तो ऑनलाइन के लिए ऐसा होता है कि ऑनलाइन प्रिपेयर करती हैं वो लोग कैटलॉग और वो फिर ऑनलाइन जैसे तीन चार लाइब्रेरी है वो सारे उसके यूज़र है उसको एक्सेस कर सकते हैं, तो ऐसा है। उसके अलावा फिर लास्ट क्वेश्चन है define technical digest and discuss its need. देखिए सेम आ गया डाइजेस्ट से क्वेश्चन, टेक्निकल डाइजेस्ट से। तो जैसे कि मैं बता रहा हूँ कि रिपीटेड क्वेश्चन आ रहे हैं और अगर आप इन्हीं टॉपिक को कवर कर लें सही से, ये मैंने बहुत बार डिस्कस कर मतलब बोल दिया, तो ये लास्ट टाइम है कि आप लोग इसके अलावा चाहे तो पढ़ सकते हैं, बट अगर आपने इसको भी अच्छे से कर लिया तो आप अच्छे नंबर स्कोर कर सकते हैं, बहुत अच्छे नंबर। तो आपके ऊपर डिपेंड करता है आप किस तरीके से प्रिपरेशन कर रहे हैं। और इस ये लेक्चर का जो pdf है ये ग्रुप में डल जाएगा, जो हमारा whatsApp group है, और हमारा जो telegram जो ग्रुप है उसमें भी डल जाएगा। अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो हमारे चैनल को ज्वाइन कर लें दोनों को, और वीडियो को प्लीज़ करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसका पार्ट सेकंड में। तब तक के लिए धन्यवाद।